दोस्तों मैं हूँ गजेंद्र और आप देख रहे हैं टेकी गजेश और आज की वीडियो में हम बात करेंगी माई लिस्ट फॉर टॉप सिक्स स्मार्टफोन अंडर टुएंटी थाउजन रूपीज चले करते हैं मिटे के शुवाद दोस्तों आप चैनल पर नए हैं और पहली बार रहे हैं तो आप से रिक्वेश आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल अगरें दूर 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 ताकि मेरे अने वाले वीडियो को आप दिल्कुल भी मिस ना करें अब चले बात करते हैं यहाँ पर इन फोन्स की जोगी होने वाले हैं 15,000 से 20,000 के best 6 फोन्स अब देखिए यह जो फोन्स मैंने चूज किये हैं इनको मैंने extensive research के बात मेरे खुद के uses के बाद मेरे आख उता रहा हूँ और definitely आप इने गसे कर सकते हैं और देखिए यह जो फो आप में यहाँ पर 6GB मिलने चाहिए 6GB से कम यहाँ पर कोई फोन नहीं होगा तीसरा यह है कि आपको at least 128GB स्टोरेज मिलने चाहिए बतलब इससे कम का कोई फोन मैं आपको नहीं बताऊंगा और चौथा वो यह है कि at least 48MP का triple या quad camera setup बतलब 48 कम से कम और उसे उपर 64 यह लेंगे तो यह सारे क्रेटरिया फुल्फिल करने वाले फोन ही मैं आपको ताने वाला हूँ और यहाँ पर आखको छे फोन और पहले हम चुड़ात करेंगे 6 नमर के फोन से बात करेंगे फिर फिर 4, 3rd, 2nd और फाइल लिबात करेंगे फिरस नमर पर यहाँ पर कौन सा फोन आता है अब चले बात करते हैं आपके 6 नमबर का फोन कौन सा है मेरी लिस्ट में अब देखें यह जो फोन है यह है एक फोन है और यहां पर आपको कोई भी नॉच नहीं मिलेगी मतलब यह एक नॉच लेगा और चारजिंग भी फास्ट है 18 वाट की चार्जिंग अब चार्जिंग करता है और जो कैमरा है वो है क्वार्ड कैमरा 64 प्लस 8 प्लस 5 प्लस 2 इस यह कैमरा सेटप और साथ में आपको यहां पर 16 मेगापिसल के मिलेगा यह सेल्फी कैमरा और यह एक पॉप-प कैमरा है मतलब आपको कैमर बड़ी से बाहर निकलेगा फिर मोटराइज मेकानजम इस यह है तो यह भी बढ़िया है और साथ में यह है मेरे लिस में फिफ नमर का फोन जोगी है रेड्मी का नोट 9 pro max अब रेड्मी के बहुत से फैन्स देफिनिटली स्फोन को पसंद करेंगे फिकरज यह काफी अच्छा फोन है रेड्मी का हाला कि फोन थोड़ा पहले काफिटा पहले नहौँ चुआ पर डेफिनिल्ट 60 Hz ही है पर डेफिनिली पैनल काफी बढ़िया है Snapdragon का 720G मिलेगा यानि आप गेमिंग भी कर पाएंगे आपको गेमिंग पसने डेफिनिली ये फोन आप कर जिसकते हैं, कसने कर सकते हैं 6GB कराएं है, 108GB की सोरेज है और साथ में 5020 MS की बैटरी मिलेगी इसमें आपको 33W की Fast Charging का सपोर्ट भी मिलता है जिनने आपके फोन की बैटरी भी जादा है साथ में चार्जिंग का सपोर्ट भी फास्ट है बैटरी काफी Fast Charge भी हो जाएगी इसे के लावा इस फोन में आपको Quad Camera Setup मिलता है जो Main Camera है, वो है 64MP का और जो बागी तिन के बैट है, वो है 8542MP जो डेफिनिटी कैमरा भी काफी बढ़िया है और इसके कराब रिव्यू चेक करेंगे तो आपको कैमरा का performance भी इस प्राइस में काफी बढ़िया इस फोन में आपको 32MP का मिलेगा Selfie Camera और डेफिनिटी ये फोन काफी बढ़िया है, प्राइस है 18,400 इनार में रुपे और आप इसे भी करसे लग कर सकते हैं, अब जो अगला फोन है ये है Samsung lovers के लिए और ये है मेरे लिस्ट में चौते नमबर का फोन और ये है Samsung का Galaxy M31S और यहाँ पर आपको जो डिस्प्लेइ मिलेगे, वो काफी शांदार है Super AMOLED पैनल है, और ये है 6.5 मिंचिस का FHD Plus Super AMOLED पैनल और जैसे कि आप जानते हैं कि Samsung के जो screens होती है, वो डेफिनिटी काफी बढ़िया होती है, तो यहाँ पर भी आपको colors बहुत शी मिलेंगे, तो साइफ में है पैसल, तो quad camera setup है, बैटरी बड़ी है, डिस्प्ले बढ़िया है, और डेफिनिटी मल्टी मेडिया कंजू करेंगे, तो आपको काफी बढ़िया है, ये फोन में experience मिलने वाला है, उसी करवाँ यहाँ पर आपको 32 megapixel का selfie camera भी मिलेगा, और side mounted fingerprint sensor है, और साइफ में आपको Samsung का 1 UI मिलता है, वो भी 2.0 मिल जाएगा, तो काफी बड़ी experience हो बढ़िया पर भी, इस फोन की प्राइस है, वो है 19,400 निनारो रुपे, अब देखें, मैं जो फोन मता रहा हूँ आपको, इन सब की प्राइस है, ये 6 काफी बढ़िया फोन है, और POCO के फोन होते हैं, मतलब हर प्राइस देंच आप बात करें, कोई ना कोई फोन आपको मिल जाएगा, मतलब काफी बढ़िया फोन आते हैं, और definitely value for money तो होते ही है, यहाँ पर इस फोन में आपको 6.676 की मिलेगी screen, और साथ में 120 Hz की मिलेगी refresh rate, हला कि पैनल जो है, वो IPS LCD है, और Super Avalor तो नहीं मिलता, लेकिन definitely refresh काफी बढ़िया है, और पैनल भी, यानि size भी काफी बढ़ा है, तो definitely आपको काफी बढ़िया है, मतलब multimedia experience यहाँ पर होगा, उसे के लावा यहाँ पर Snapdragon का 732G मिलता है, और साथ में 6 GB के RAM और 16 GB के storage भी मिलती रुपे है, आप दोनों consider कर सकते हैं, पर मेरे साथ से अगर आप 8 GB पर जाएंगे तो definitely वो एक बढ़िया value होगी, और आपका जो budget है वो भी 20,000 से उपर यहाँ पर नहीं जाने वाला, अब इसे के लावा इस फोने आपको 6000 एमिस की battery मिलेगी, और साथ में 33 Watt की fast charging भी तो definitely यह भी काफी बढ़िया phone है, और मेरे लिस में आता है, यह third number पर, अब इसे कर अगर बात करने हैं, यहाँ पर second number के phone की, तो यह वाला phone एक मातर ऐसा phone है, जहाँ आपको 5G compatible phone मिलेगा, मतलब अगर आपने phone अभी खरेता है, और आप at least, मतलब यह दो तीन साथ साल phone को use क लेकि, लेकिन अगर आप कोई discount में, या अगर आप कोई bank का phone लगा देंगे, तो आपको 20,000 के अंदर ही यह phone मिलेगा, फोन का नाम है, यहाँ पर Moto G 5G, और यहाँ आता है मेरे लिस में, second number पर, और यह phone 5G phone है, पहले जिस दो, आपको यहाँ आपको 6.7 इंजिस की मिलेगी, फुल हडी प्लस रिजूशन, स्क्रीम, और 60Hz की है, अब refresh rate, और साथ में आपको Snapdragon का, यहाँ पर 750G मिलता है, और जो RAM है, वो आपकी है 6GB, और आपको 128G लेकि storage भी मिल जाएगे, इस phone में, और उसे कलाब आप 5000 इंज की बैटरी है, 20W की fast charging है, triple camera setup है, 48+, 8+, 2, और 16MP is your selfie camera, और तो उसे कलाब आपको यहाँ पे rear-mounted fingerprint sensor भी मिल जाएगा, and the most important thing is, कि यह phone 5G compatible है, मतलब इस इंडिया's cheapest phone, जो आपको 5G की compatibility भी दे रहा है, and the good thing is, कि आपको यहाँ पे 5G के काफे सारे bands बनते है, and by the way, मैंने 5G के लिए एक वीडियो बनाया था, जहाँ पे, मैंने बात किय जब 5G phone खड़ देंगे हैं, तो वो बहुत important video है, go check it out, अब इसे इलावाँ बात करते हैं, यहाँ पे हमारे top, मतलब first number के phone के लिए, जो कि आता है, 15,000 से 20,000 के bracket में, सबसे बड़ी iPhone कौन सा है, अब देखिए, हाला कि लोग debate कर सकते हैं, कि 5G phone जो है, वो first number पो होना चाहि यह जो phone बताऊँगा, यह वाला first number पोना चाहिए, पर मेरे हिसाब से, जो मैं phone आपको बताऊँगा, यानि जो अभी जो phone होगा, यह है मेरी तरफ से, definitely एक clear lead है, और यह है यहाँ पर Realme का 7 Pro, और इसको first number पो डालने का basically, दो reasons है, पहला तो यह है कि आपको यहाँ पर जो screen म बाकी जो, मतलब, performance जालेगी, काफी बड़े मिलेगी, Snapdragon का 720G है, 6G बिराम, 108G बे सोरेज है, और 4500 MS की बैटरी है, और 65W की fast charging है, मतलब आपको charging बहुत fast मिल रही है, instantly आपका phone, मतलब, बहुत ज़ली charge जाएगा, और साथ में जो camera है, वो भी हहाँ पर quad camera है, 64 is the main shutter, उसके ब camera, तो actually selfie बढ़िया है, camera भी बढ़िया है, screen बढ़िया है, charging fast है, तो definitely यह है मेरी तरफ से यहाँ पर top, मतलब, first number का phone, जो की 15,000 से 20 अगे, इन में, आप definitely consider का सकते हैं, अब इस phone की जो प्राइस है, वो भी है, 19,990 यानि exact 20,000 रुपे, और in case मानले जो कोई bank आपर मिल जाए तो definitely यह phone आप consider कर सकते हैं, और यह सारी phones है, इन सभी के buying link description दीव है, अगर आप कोई phone करेता है, तो आप जाके link में चेक करें, और click करके definitely आप उनको best price चेक कर सकते हैं, और phone को वहाँ पर खरीब दी सकते हैं, अब खेर दोस्तों, यह थी मेरी list 15-20,000 रुपे के phone के लिए, अगर आपको माली budget उड़ा कम है, 15,000 रुपे के budget है, तो उसके लिए भी video बना चुका हूँ, आपको link description मिल जाएगा, यहाँ पर email रहाँ चेक कर लेना, और definitely आप इन phone को Instagram कर सकते हैं, और आपको कोई questions है, कोई doubt से हैं, तो आपको comment करके पूसकते हैं, गर आपको video पसना है तो वीडियो को like करें, share करें और चानल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, ऐसे वीडियो को बने रहे हमेरें किसी और वीडियो में तो तक के लिए, thank you so much